हेलो स्टुडंट, वेलकम बैक, आज हम बात करेंगे फर्स्ट लो अफ मोशन के बारे में, इसके पहले जो टॉपिक देखे थे वह कौन से थे, तो फोर्स के इंट्रोडक्शन थी ठीक है, और उसके टाइप समने देखे थे, जो टाइप के बारे में बात करें हम, तो दो टा बुला जाता है, तो जिसका रिजल्टन या फिर नेट फोर्स जीरो न बन रहा हो, तो उसे क्या बुला जाएगा, अन्बैलेंस फोर्स बुला जाएगा, ठीक है, अब जब भी अन्बैलेंस फोर्स लगता है, तब वह अबजेक्ट अपनी स्टेट क्या करता है, चेंज करत तो उस टैक वो अपनी position वही की वही रखेगा, यानि कि state वही की वही रखता है, जो motion में होगा तो motion या फिर wrist में होगा तो wrist में ही रहता है, ठीक है, अब हम बात करते हैं, first law के बारे में, तो एक example यानि कि figure के दुर समझते हैं, जो आपको साथ में amazing भी करना है, कि माल लेते कि कुछ अब मैदान में या फिर ग्रास वाली surface हो, ठीक है, वहाँ पर आपको एक ball वगेरा, रोल कर रहे हैं, उसे motion दे रहे हैं, ठीक है, तो वह move करने की वज़ए से, क्या होगा कि कुछ distance पर जाकि वह, क्या हो जाता है, stop हो जाता है, तो क्या आप मुझे, यान कि कुछ इसके motion के opposite, opposite में कोई force लगता होना चाहिए, जिनकी वज़ए से ये stop हो रहा है, और ऐसा force, यानि कि ऐसे force को क्या बोला जाता है, तो वह भी आप जानते, क्या बोला जाता है, उसे friction बोला जाता है, ठीक है, तो ये friction की वज़ए से कुछ distance cover करके, वह बाद में क्या हो जाता है, stop हो जाता है, ठीक है, अब हम एक और surface लेते हैं, यानि कि दुसरी surface पर उसे move करते हैं, और वह माग लेते plane mirror, ये कोई grass वाली surface हो जाएगी, ठीक है, और ये हम ले लेते plane mirror वाली, यानि कि अब ये जो बोल हम, या फिर ये object को move करवाएंगे, उसे motion में लाएंग तो वह क्या करेगा, वह भी कुछ distance cover करके, क्या होने ओला है, stop होने ओला है, ठीक है, बट अब ये जो यहाँ पर इसमें जो distance cover किया होगा, क्या वह पहली की condition के according ज्यादा होगा, तो obviously होगा ही ज्यादा, ठीक है, क्योंकि अब यहाँ पर आप देख सकते हैं, दोलों condition में, क फिर object यह surface के अब दोनों के बीच में जो friction force थी, वक कैसी लग रही थी, ज्यादा, ओके, और जो second condition में, plane mirror वारी condition में, आप अब ये दोनों की बीच का जो friction होगा, वह पहले के compare कम लग रहा है, जिसकी वज़़ा से वक क्या करता है, और भी ज्यादा distance cover करता है, ठीक है, बा close कर लेते हैं, तो क्या इस ball के उपर क्या observation देखने को मिलेगा, इस object के उपर क्या observation देखने को मिलागा, क्या वह stop होने वाला है, तो नई, वह stop होगा, नई, अपनी continuously कोई constant स्पीर से वह motion चालो रखेगा, continuously वह चलता ही रहेगा, ठीक है, तो इसका मतलब ऐसा होगा, कि इसक इसके उपर कोई भी तरह का unbalanced force accept नहीं हो रहा है, बाद समझ रहे हैं, कि यह जो अपनी motion show कर रहा है, यांगी continuous निवा move कर रहा है, तो हम तो इसके उपर कोई भी type की force लगा नहीं रहे, फिर भी यह क्या हो रहा है, बीना कोई force से ही move कर रहा है, ठीक है, तो इसके उपर अपलग ऐसा हुआ कि यह एक कौनसी force से move हो रहा है, यानि कि इसके उपर कौनसी force accept होती होगी, तो जो balance force है वही है, उसके उपर accept हो रहा है, जिसके वाज़े से क्या हो रहा है, move हो रहा है, ठीक है, तो अब जैसे ही आप इसके उपर कोई external force apply करेंगे, जैसे कि आप आगे क कोई break लगा देते हैं, या पिर आगे हाथ रख दोगे, ठीक है, तो फिर वाग क्या हो जाएगा, stop होने वाला है, यानि कि इसके motion के oppose में आपने force लगा है, जिसके वाज़े से वाज़े से वाग क्या हुआ, stop हो गया, इसका मतलब या भी इसके उपर और भी कोई external force लगी, तो उसकी velocity decrease हो सकती है, या फिर increase हम कर सकते है, वाज समझा रही है, ठीक है, बट वा कब होगा, तो जब उसके उपर unbalanced force exert होगा, तब जब तक इसके उपर unbalanced force exert नहीं हो रहा है, तब तक के लिए वा अपनी state remain ही रखता है, यानि कि वही की वही रखेगा, वा जो rest में होगा तो rest में ही रहने का try करेगा, and जो वा continuously motion में है, तो वा अपनी motion चालूई रखेगा, ठीक है, तो ये था एक low, first low of motion, और ये किंद का दिया हुआ है, newtons का दिया हुआ है, ठीक है, newtons ने इस तरह से तीन low दिये हुए, जिसमें से ये first low हमने अभी समझा, तो इसकी statement लिखन तो क्या हुआ सब दिया है, तो अभी डिख लिखेगे ते, an object remains in a state of wrist or in uniform motion इन स्ट्रेट लाइन, स्ट्रेट लाइन, अनलेस, बट ये कब अपनी दोनु स्टेट में रिमेंड रह सकता है, तो जब तक उसके उपर, यानिकी अनलेस एन, एक्स्टरनल, अन्बेलेस, अन्बेलेस्ट फोर्स इस, एपलाइड और इट, ठीके, यानिकी जब तक इन अप्जेक के उपर, external force और वह भी कौन सा unbalanced नहीं की balanced तो जब तक external unbalanced force नहीं लग रहा कोई object के उपर तब तक के लिए वह अपनी state remain ही रखेगा वह वही state में रहेगा यानि कि जो rest में होगा तो rest में ही रहने वाला है या भी वह motion कर रहा है तो वह अपनी uniform motion से ही चलता रहने वाला है ठीक है तो यह हो जाएगी neutrons first loss statement ठीक है ओके जैसे कि अब यह object यानि कि यह bouquet तो यह अब भी क्या है rest position में यानि कि इसके उपर कोई भी type का external force ना लगा हूँ तो वह क्या होने वाला है rest में ही रहने वाला है जैसे मैं इसके उपर external force apply करूगा तो वह क्या हो जाएगा अपनी state change कर देता है बड़ कब external unbalance force उसके उपर accept होना start हुआ तब ठीक है जब तक इसके उपर कोई external unbalance force नहीं लग रहा था तब तक वह क्या था rest position में था अब यह rest position में होने कि यारे कि दो condition में हो सकता है balance force लगता हो तो वह उस time भी वह अपनी position rest में हो तो rest में रहता है या फिर continuously वह motion भी करता है वह आगे भी देख लिया था ठीक है तो यह थी statement first law of motion की जो निटरंस ने दी थी बट यह निटरंस ने किनके through दी थी तो उसने जो Galileo नाम के जो scientist थे उनी के experiment के उपर से उन्होंने जो conclusion निकाला था उनके उपर से उसने ये तेंस लो बताए थे तो वह Galileo जो थे उन्होंने क्या experiment किये थे वह भी हम देख लेते हैं तो जो Galileo Galilei उनका नाम क्या था Galileo Galilei तो उनका जो experiment नौर्मजम समझते हैं तो कुछ इस तरक आथा कि उन्होंने एक slope slope लिया था ओके और उसके टॉप के उपर से अब्जेक्ट को रिलीस किया ठीके छोड़ा तो क्या होगा होगा motion करके नीचे आएगा ठीके तो अब यहाँ पर उसकी कुछ velocity भी होगी तो यहाँ फर्स्ट जो velocity है हम वह suppose कर लेते हैं V1 सेकेंड है वह वह बीटू suppose कर लेते हैं तो आप सोच सकते कि कौन सी velocity यहाँ पर ज्याद होगी obviously यहाँ पर जो अब यह move करता होगा नीचे आएगा तो उसका मतलब इसकी velocity में क्या होने वाला है बढ़ने वाला है यानि कि इस time जब वह उपर से नीचे आ रहा है तो वह क्या होगा वहाँ पर velocity इंक्रीज होने वाली तो यहाँ पर क्या होगा V2 greater than V1 होने वाला है ओके next उसने क्या किया था कि अब इसका पूरा उल्टा यानि कि नीचे से अब उपर बॉल को move करवाया जाए ठीके तो अब उस time क्या होने वाला है तो उसकी velocity अब decrease हो जाएगी यानि कि V1 less than V2 हो जाएगा या फिर आप ऐसा भी लिख सकते है V2 less than V1 क्या V2 less than V1 और यहाँ पर क्या हो रहा है V2 greater than V1 ठीके तो यह थे इसके experiment और भी एक था कि उसने अब क्या किया कि अब यह जो दोश लोग थे वह उसने frictionless बना दिये यानि कि अब उसकी माल लेते हैं सपोस कर लेते हैं कि friction उसके पर नहीं है 0 बिना friction वाला ठीके और उस ताइम यह दोनोश लोग कि जो angle बनती है वह angle भी same ले थी ओके तो हम उस angle को अभी सपोस कर लेते हैं ठीटा यह ठीटा भी एक angle का ही symbol है जिसे क्या बड़ा जयका ठीटा ओके तो यहाँ पर डोनोश एंगल क्या है slope की same ली है ठीके और object को अब हम क्या करेंगे कोई particular height पर से हम release कर रहे हैं तो उसका क्या होगा अब यह move करके कुछ इस direction में जाने वाला है तो अब यह जैसे हम release करते तो वह क्या होता है सामने वाले slope के उपर भी उतनी height पर जाता है ठीके यहाँ कि यहाँ से h height पर से आपने release किया तो यहाँ पर भी वह कितनी height ले लेता है h height पर जाता है ठीके और इसके लिए कुछ उसने जो distance भी cover करना पड़ेगा तो आप suppose कर लेते हैं d1 distance उसने cover किया ओके second अब हम इसमें क्या करना है कि अब यह सामने वाला जो slope अब उसकी जो angle अब डिक्रीस करते जाना है तो दिक्रीस करते जाएंगे तो क्या देखने को मिलेगा वह देख लेते हैं कि अब मांग लेते कुछ यहाँ पर theta 1 और यहाँ पर theta 2 यानि कि यह angle क्या कर दिया हमने डिक्रीस किया ठीक है अब यहाँ पर जो h हाइट से हम उससे रिलीज करेंगे छोड़ेंगे तो वह सेम टू सेम हाइट यहाँ पर भी लेने वाला है वहाँ पर हाइट लेगा तो अब इस ताइम इससे जो हाइट गेन की तो उसके लिए first के compare क्या ज्यादा डिस्टन्स कवर करना पड़ेगा सोच सकते हैं यहाँ पर जो यह डिटू डिस्टन्स कवर कर रहा है वह पहले के compare क्या होने वाला है ज्यादा होने वाला है याने कि D2 greater than D1 किसके compare first condition के compare तो जैसे जैसे आप हाइट decrease करते जाते वैसे वैसे इसका जो डिस्टन्स होगा वह भी उतनी जो एंगल आप डिक्रीस करते जाते है तो वह एंगल डिक्रीस करने के बाद जो हाइट वह सेम हाइट गेन करने के लिए उसे डिस्टन्स भी क्या करना पड़ेगा ज्यादा cover करना पड़ेगा ठीके तो अब उन्होंने क्या किया कि सामने वाले slope की जो एंगल है वह 0 कर दी यानिकी एक plane बना दिया ठीके क्या किया उन्होंने सामने वाले एंगल ठीटा इस इक्वल टू जीरो ले लिया और पूरी एक रफ नहीं बट फ्रिक्शनलेस सर्फेस है तो अब उस तैंग ये बॉल की कंडिशन क्या होगी वह हाइट गेन करने के लिए क्या करेगा कंटिनियसली मुह होता ही रहेगा कहीं पे स्टॉप होगा तो नहीं ऑके क्यों नहीं हो रहा है और दूसरा भी रिजन है कि यहाँ पर हमने फ्रिक्शनलेस कर रहा है अभी नॉर्मल कंडिशन नॉर्मल सिस्ट्यूएशन में ऐसी कंडिशन पॉसिबल नहीं है ऑके बट ये friction lesson बना दे और इस तरह से suppose करें तो वह क्या करेगा ball अपनी height gain करने के लिए continuously चलता ही रहेगा कहीं पर भी stop होगा नहीं तो अब यह continuous जो चल रहा है तो हमने इसके उपर कोई भी type का unbalanced force नहीं लगा रहा है फिर भी वह क्या कर रहा है अपनी motion एक uniform motion से ही जा रहा है तो अब इसकी motion मालोग कि हमें उस position को stop करना है यानि कि वह motion को stop करना है यानि rest position में लाना है तो हमें क्या करना पड़ेगा unbalanced force यानि कि external unbalanced force apply करेगे तभी जाके वह रिष्ट में आ सकता है ठीक है जब तक कोई इस तरह का post apply नहीं होगा तो वह क्या होनने वाला है continuously move करता रहेगा ठीक है तो इसका मतलब ऐसा हुआ कि यह जो unbalanced force इसके उपर नहीं apply हो रहा है तो वह object अपनी position या फिर अपनी state continuously remain ही रखता है वही की वही रखता है ठीक है तो यह बात थी कुछ गहले लियों के experiment की और दुसरा आमने देखा कि जो first law of motion क्या उसकी statement क्या है तो जब तक कोई object के उपर external unbalanced force accept नहीं हो रहा है तब तक वह object अपनी state remain ही रखेगा यानि कि remain in a state of rest या फिर in uniform motion in a straight line ठीक है तो यह बात थी first law of motion की टेक्ट यू